जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चैप्टर स्टार्ट करते हैं जी आज का आज का जो टॉपिक है वो मल्टी Multinational strategy पे। हमने जब अपनी कंपनी को लॉन्च करना है, Multinational लेके जाना है अपनी कंपनी को, तो उसके जो पैटर्न है, उसकी जो strategy है वो डिस्कस करते हैं। आपका जब इंटरनेशनल आपने कंपनी को लेके जाना है तो सबसे पहले आपको पता आपकी ओरिएंटेशन क्या है, मतलब आपकी डायरेक्शन क्या है। फिर उसकी उसकी फॉर्मेशन होती है, वो प्लानिंग होती है, फिर आप उसको इम्प्लीमेंट करते हैं and then control and evaluation होती है उसकी। तो Strategic प्लानिंग की बात करते हैं पहले। Strategic प्लानिंग, देखें strategy जो वर्ड है वो आर्मी से निकला है और Strategic प्लानिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कंपनी इवैल्यूएट करती है अपनी स्ट्रेंथ और अपनी वीकनेस, कि उनकी स्ट्रेंथ और वीकनेस क्या है और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में अपॉर्चुनिटी क्या है। अपनी स्ट्रेंथ को यूज़ करते हुए वो अपॉर्चुनिटी गेन करती है और फिर एक प्लानिंग, एक गोल सेट करती है। फॉर एग्जांपल एक कंपनी की स्ट्रेंथ ये है कि उनके पास सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स बहुत अच्छे हैं और मार्केट में अपॉर्चुनिटी ये है कि आजकल हर कोई सॉफ्टवेयर यूज़ करता है, एप्लीकेशन यूज़ करता है, मोबाइल फ़ोन हर एक के पास है, तो हम ज़बरदस्त एप्लीकेशन बनाते हैं, चलेगी। तो इसमें हमें देखना होता है कि हमें हम लोग की स्ट्रेंथ क्या है, मार्केट में अपॉर्चुनिटी क्या है, लॉन्च कर दो। इंटरनेशनल आपने जाना है तो इंटरनेशनल में किस मुल्क में अपॉर्चुनिटी है, किस मुल्क में वो चीज़ बनती है जिस जिसका हमें एडवांटेज है, जो हम अच्छी बनाते हैं। Strategic Orientation में आपने डिसाइड करना होता है कि आपने किस मुल्क के कल्चर को आगे लेके चलना है। इसमें देखिए यहाँ बताया गया है प्री डिस्पोजिशन। प्री डिस्पोजिशन मीन्स कि किस चीज़ को फॉलो करना है, किस चीज़ पे आपका फोकस ज़्यादा होगा। यहाँ लिखा है नंबर वन आपकी एक strategy हो, होगी, हो सकती है एथनोसेंट्रिक। एथनोसेंट्रिक ये जिसमें आपके मैनेजर्स, आपकी कंपनी जो है वो कल्चर, वैल्यूज़, पेरेंट कंट्री पे रिलाई करती है। जो पेरेंट कंट्री के जो वैल्यूज़, जो इंटरेस्ट है, उसको देखते हुए स्ट्रेटजीज बनाती है। पॉलीसेंट्रिक, अच्छा पेरेंट कंट्री कौन सी जहाँ से Multinational ओरिजिन हुई है। For example American company Pakistan आती है तो अमेरिकन कंपनी के कल्चर को देखते हुए देखा जाएगा, वो पाकिस्तान में लॉन्च किया जाएगा। हम देखते हैं, काफ़ी अच्छी एग्जांपल अभी डिस्कस करते हैं इसको। पॉलीसेंट्रिक, पॉलीसेंट्रिक प्रीडिस्पोजिशन है जी कि जिसमें हम रिलाई करते हैं लोकल कल्चर में, मतलब पाकिस्तान में आना है तो पाकिस्तान के कल्चर को प्रमोट किया जाएगा। फिर रीजनो सेंट्रिक है जिसमें रीजन के कल्चर को प्रमोट किया जाता है। फॉर एग्जांपल एशिया के कल्चर को, यूरोपियन यूनियन के कल्चर को, तो एक ख़ित्ते को, ख़ित्ते के रीजन को प्रमोट किया जाता है।
और इसमें आ, अगर तो सेम खित्ते में है तो पेरेंट कंट्री और होस्ट कंट्री इन दोनों का जो कल्चर है वो सेम हो जाएगा। लास्ट वन जी आपका जियो सेंट्रिक जियो सेंट्रिक में आप वर्ल्ड वाइड देखते हैं, किसी एक कल्चर को फोकस नहीं करते, आप वर्ल्ड वाइड करते हैं कि जो वर्ल्ड में ज़्यादातर चलता है। फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं हमने बेचना है रूह अफ़ज़ा बेचना है, हमें रूह अफ़ज़ा बेचना है तो उसकी बेस्ट स्ट्रेटजी पॉलीसेंट्रिक में भी आ सकती है, उसकी बेस्ट स्ट्रेटजी रीजन में भी आ सकती है। ये रूह अफ़ज़ा पाकिस्तान में भी चलता है, इंडिया में भी और बांग्लादेश में भी। फिर अगर आपने जीन्स बेचनी है तो जीन्स आपकी जियो में आ सकती है, एथरो में भी आ सकती है, जियो में आ सकती है। इस तरह से आपकी ड्यू है, ड्यू भी आपके एथरो में आ सकती है। फिर Strategy Formulation की बात करते हैं। एक बार आपने डिसाइड कर लिया कि आपकी ओरिएंटेशन क्या होगी, डायरेक्शन क्या होगी, आप फॉर्मेशन फॉर्मेशन के लिए अगेन वही हमने जो बात की कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, मार्केट में अपॉर्चुनिटी क्या है, उसके लिए आप एनालिसिस करते हैं। एक है आपका एक्सटर्नल इन्वायरमेंट असेसमेंट, एक है जी आपका इंटरनल इन्वायरमेंट असेसमेंट। एक्सटर्नल तो हम पहले चैप्टर्स में डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हमने स्क्रीनिंग्स डिस्कस की थी, सेवन स्क्रीनिंग्स, सिक्स सेवन, जिसमें आप कल्चर चेक करते हैं, आप इंडस्ट्री एनालिसिस चेक करते हैं, ये वो सब चीज़ें यहाँ पर बताया गया है। इसमें कि हम आ, अपने आपका कंपटीशन कैसा है, उसकी इंडस्ट्रीज कैसी है, उस मार्केट में कौन कौन से ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कंपटीशन में है कंपनी, उनसे मुकाबला कैसे होगा, ऑलरेडी उनकी स्ट्रेटजीज क्या है, ये सब लोग आप इसमें चेक करते हैं। उसके अलावा उसके अलावा आप लोग यहाँ पे ये बताया गया जी, एक मॉडल है जिसको हम कहते हैं फाइव फोर्सेस मॉडल। यहाँ पर सही से आपको नज़र आएगा, देखिए फाइव porters का फाइव फोर्सेस मॉडल। इंडस्ट्री का जब एनालिसिस करते हैं तो ये मॉडल बहुत कामयाब है। इसमें कुछ चीज़ें आपको बताते हैं कि वो इंडस्ट्री कैसी है, उस इंडस्ट्री में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, उसमें पोटेंशियल है बिजनेस करने का या नहीं। फॉर एग्जांपल इसमें बार्गेनिंग पावर ऑफ बायर्स यहाँ बताई गई है। अगर तो बार्गेनिंग बायर्स जो कस्टमर्स हैं उनकी बार्गेनिंग पावर हाई है, मतलब कोई चीज़ आप बेचते हैं तो कस्टमर कहता है जी कि मुझे ये नहीं चाहिए, मैं किसी और दुकान से ले लूँगा, प्राइस कम कर दो, इसका मतलब बार्गेनिंग पावर कस्टमर की ज़्यादा है। तो ऐसी इंडस्ट्री में हम लोग को इतना फ़ायदा नहीं होता। इससे हमें पता लगता है कि इसमें एक तो कंपटीशन भी ज़्यादा है, बायर्स के पास अपॉर्चुनिटी भी ज़्यादा है, तो वहाँ इतना फ़ायदा नहीं है। प्लस बायर्स ये डिपेंड भी करता है कि बायर्स की जो आप चीज़ बेचें उस उसको उसकी नेसेसिटी क्या है। फॉर एग्जांपल मेडिसिन, मेडिसिन में बहुत सी कंपनीज हैं, लेकिन स्टिल मेडिसिन जो मेडिसिन जहाँ से मिल जाए हम वहाँ से ले लेते हैं, क्योंकि हमें मेडिसिन चाहिए होती है।
हेल्थ का मामला है, अगर किसी, अगर पेरेंट्स के लिए चाहिए तो वैसे ही सेंटी इन्वॉल्व होते हैं आपके इमोशंस इन्वॉल्व होते हैं। फिर जी आपके बार्गेनिंग आपके थ्रेट ऑफ सब्सटीट्यूट अगर तो अगेन जो आप चीज़ आप बेच रहे हैं उस इंडस्ट्री में, उस मुल्क में ऑलरेडी उसके सब्सटीट्यूट बहुत ज़्यादा हैं तो फिर कस्टमर अगेन स्विच कर सकता है। फॉर एग्जांपल आप बेचते हैं, आप आप लेट्स से पेप्सी का बिज़नेस है, ठीक है? अब पेप्सी किसी ऐसे मुल्क में है जहाँ पे ऑलरेडी बहुत से ड्रिंक्स मौजूद हैं तो कस्टमर इजीली स्विच कर सकता है। और और भी बहुत से इसके सब्सटीट्यूट हो सकते हैं, चाय हो सकती है, लस्सी हो सकती है, और बहुत से रूह अफ़ज़ा भी इसका है सब्सटीट्यूट है। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सब्सटीट्यूट भी होते हैं। फॉर एग्जांपल बहुत प्यास लगी है मुझे, मैं कोई ड्रिंक पीना चाहता हूँ, मैं कहता हूँ नहीं मैं घर जाके पानी पी लूँगा, सब्सटीट्यूट अगेन। फिर है जी आपका थ्रेट ऑफ न्यू एंट्रेंट। उस इंडस्ट्री में किसी न्यू एंट्रेंट के लिए एंटर होना कितना इजी या कितना मुश्किल है। मुश्किल ऐसा होता है कि आप ऐसी इंडस्ट्री में एंटर होने जा रहे हैं जिसमें बहुत पैसा चाहिए। बहुत पैसा क्यों चाहिए? क्योंकि कंपटीशन में ऑलरेडी बहुत सी कंपनीज़ हैं, उन्होंने बहुत खर्चा किया मार्केट में और बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ दे रहे हैं। आपको भी वो सब फैसिलिटीज़ देनी होगी। जैसे बैंकिंग सेक्टर है पाकिस्तान का, उसकी कंप्लायंस करना बहुत मुश्किल है। उसकी इतनी ब्रांचेज होनी चाहिए, इतना कैपिटल होना चाहिए आपके पास, तो बहुत मुश्किल है वहाँ पे सर्वाइव करना। फिर है जी आपके बार्गेनिंग पावर ऑफ सप्लायर्स, जहाँ से आप चीज़ें परचेज़ करते हैं, अगेन अगर वो तंग करते हैं आपको तो उस इंडस्ट्री में एंटर होना फ़ायदेमंद नहीं है। अब अब बार्गेनिंग पावर ऑफ बायर्स कैसे ज़्यादा होती है? ऐसी चीज़ जो कि बायर्स कम हैं, सप्लायर्स कम है, बायर्स ज़्यादा, मतलब आप लोग कंपनी ज़्यादा हैं और सप्लायर्स कम। आप सामान लेने जाएं, कंपनी कहती है जी कि सप्लायर कहते हैं ये कीमत है, आप कहते हैं बहुत ज़्यादा कीमत है, कम करो। सप्लायर्स कहते हैं अगर आपने मुझसे सामान परचेज़ करना है तो कर लें, वरना किसी और के पास चले जाएं। अब किसी और के कोई और ऑप्शन है ही नहीं आपके पास, क्योंकि लोग ही बहुत कम हैं, तो इसमें बार्गेनिंग पावर ऑफ सप्लायर्स ज़्यादा हो जाती है। और लास्ट में जी के उसमें कंपटीशन कितना ज़्यादा है, एग्जिस्टिंग फर्म एग्जिस्टिंग इंडस्ट्री में ऑलरेडी कितने ज़्यादा फर्म्स हैं। अगर ज़्यादा फर्म्स हैं, इंटेंस कंपटीशन अगेन उसमें जाना फ़ायदेमंद नहीं है। तो ये एक एस्पेक्ट है। दूसरा एस्पेक्ट ये है कि अक्सर कंपनीज ये करती है जहाँ पे कंपटीशन हो वहाँ चले जाती हैं और वहाँ जाके ऐसी एक ऑफ़र लेके आती हैं जो बाकी कोई भी कंपनी ऑफ़र नहीं करता। तो उसमें बार्गेनिंग पावर ऑफ बायर्स भी कम हो जाती है, सप्लायर्स भी, आपके थर्ड ऑफ सब्सटीट्यूट भी कम हो जाता है, क्योंकि सबसे यूनिक चीज़ है।
तो एंटरप्रेन्योर ऐसे सोचते हैं कि सबसे यूनिक चीज़ हमने लॉन्च करनी है और जितना भी कंपटीशन हमने मुकाबला करना है। फाइव फोर्सेस मॉडल पे अगेन मैंने एक यहाँ पे वीडियो लगाई है, लिंक लगाया है, आप इसको देखिएगा, आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी डिटेल में। अब है जी एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की असेसमेंट कर ली, अब हमें देखना है कि हम लोग की अपनी स्ट्रेंथ क्या है, हम लोग की जो अपनी स्ट्रेंथ है उसमें रिसोर्सेज क्या है, किस चीज़ में हमें कंपैरेटिव एडवांटेज हो सकता है, आ, किस तरह के लोग हैं, क्या मैन्युफैक्चरिंग किस तरह से होती है, सर्विस किस तरह से प्रोवाइड करते हैं, सेल्स एंड मार्केटिंग, इन सबको हम कहते हैं value chain. Value chain value chain में दो एक्टिविटीज़ है, प्राइमरी एंड सपोर्ट एक्टिविटीज़। इसको मैं आपको ना इस तरह समझाता हूँ। ये यहाँ आपको ये फुल इसकी डायग्राम है, आपको इसमें समझ आ जाएगी। ये सब चीज़ें यहाँ पे मेंशन है इसकी। ये देखिए जी, ये आपके हैं इनबाउंड लॉजिस्टिक, आपके ऑपरेशंस, आपके आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स, और फिर आपके सेल्स एंड मार्केटिंग स्ट्रेटजीज आती हैं, टेक्निक्स आती हैं, फर्म का इंफ्रास्ट्रक्चर है, ह्यूमन रिसोर्स, परचेजिंग डिपार्टमेंट। जब ये सब आपके स्ट्रॉन्ग हो तब आपका आप आगे की तरफ मूव करते हैं, आपको प्रॉफिट अच्छा मिलता है। इसका मैं इस तरह आपको समझाता हूँ। ये देखें, ये एक चेन है, देखें ये एक ब्लॉक है, ये एक ब्लॉक है, ये एक ब्लॉक है, फिर ये एक ब्लॉक है। देखिए ये जब <clears throat> ये एक चेन है, राइट। अब ये मजबूत क्यों है? क्योंकि इसका हर एक ब्लॉक मजबूत है, स्ट्रॉन्ग है। अगर कोई सा एक ब्लॉक यहाँ से वीक हो जाएगा तो ये चेन टूट जाएगी और ये फुल चेन ही वीक हो जाएगी। इसी तरह से जितने भी कंपनी के डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं सब वो एक चेन की फॉर्म में होते हैं, वो एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे होते हैं, वो कुछ ना कुछ वैल्यू एडिशन कर रहे होते हैं। अगर हर एक चेन में वैल्यू स्ट्रांग होगी, फॉर एग्जांपल यहाँ पे वैल्यू स्ट्रांग होगी, चेन स्ट्रांग होगी, तो नेक्स्ट चेन को सपोर्ट मिलेगी उसको ग्रिप होने में और उसको और स्ट्रांग होने में। अब यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊँ अगेन, अगर हम उसी डायग्राम पे जाएं, हम्म, ये देखें यहाँ पे ये आपकी प्राइमरीज एक्टिविटीज़ हैं, मेन एक्टिविटीज़ ये हैं कि आपने इनबाउंड लॉजिस्टिक में आता है जी, आपने जो सामान परचेस किया उसको सेव कैसे करना है, उसको आपने किस तरह से आपने ऑर्डर प्लेस किया, किस तरह से वो सेव हुआ, आम, आपकी ऑर्गेनाइजेशन में आया, आप, आप स्टोर किस तरह से करते हैं, हैंडलिंग किस तरह से करते हैं, कितने चांसेस हैं कि मिसप्लेस ना हो, एफिशिएंट कितने हैं, आपका सॉफ्टवेयर क्या है, फिर कितना इफेक्टिवली एफिशिएंटली आप अपने गुड्स को कन्वर्ट ऑपरेशंस में लेके आते हैं और उसको कन्वर्ट करते हैं फिनिश गुड में, और कितना आपके आप इफेक्टिव हैं कि आपकी चीज़ें आउटबाउंड चले जाएँ, मतलब कस्टमर तक कस्टमर चले जाए, होलसेलर तक चले जाए। फिर आप उसके सेल्स एंड मार्केटिंग करते हैं, आपके एडवर्टीजमेंट कितनी डिफरेंट है, आपके एजेंसी से लिंक कैसे हैं, क्या ऑफ़र लेके आते हैं, डिस्काउंट के ऑफ़र लेके आते हैं, सेल्स फोर्स आपकी कितनी इफ़ेक्टिव है। ये आपकी यहाँ तक ये सब प्राइमरी एक्टिविटीज़ हैं। अब ये चीज़ें आपको सपोर्ट करती हैं। आपका फर्म का स्ट्रक्चर, किसने किसको रिपोर्ट करना है, कितना इजी है ऑर्गेनाइजेशन में काम करना, आपका इक्विपमेंट कैसा है, ये ये सब अच्छा होगा तो आपकी चीज़ें इजीली कन्वर्ट होंगी फिनिश गुड्स में। आपके ह्यूमन रिसोर्स कैसे हैं, ह्यूमन रिसोर्स अच्छे होंगे सब तो ये सब चीज़ें बनाएंगे ना। ये आपकी टेक्नोलॉजी, आपका परचेजिंग डिपार्टमेंट कैसा है, परचेजिंग डिपार्टमेंट अच्छा होगा तो इन इन बाउंड लॉजिस्टिक में फ़ायदा होगा। तो इनमें से आपने कोई एक देखें कि आपको किस में फ़ायदा है, हाँ, फिर आप उसका कंपैरेटिव एडवांटेज बनता है और फिर आप वो चीज़ लॉन्च करते हैं। फॉर एग्जांपल आपके ह्यूमन रिसोर्स सबसे अच्छे हैं, सबसे अच्छे बेस्ट इंजीनियर्स हैं या सबसे अच्छे सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं, तो आपको इनमें फ़ायदा है, तो वही चीज़ बनाएं आप। अच्छा, जब आपको आइडेंटिफाई हो जाए कि आपकी value chain आपको हेल्प करती है आइडेंटिफाई करने में कि आपने किस में कंपैरेटिव एडवांटेज गेन करना है। फॉर एग्जांपल आपका फाइनेंस डिपार्टमेंट बहुत अच्छा है, ठीक है, लॉजिस्टिक आपकी बहुत अच्छी है, आप पैसे बचाते हैं, इसका मतलब आप कॉस्ट लीडरशिप में जा सकते हैं, सबसे कम आप सामान बेच सकते हैं। डिफ्रेंशिएट में आप जा सकते हैं, देखिए आपकी चीज़ें डिफरेंट है, आपको ऐसा ऐसी टेक्नोलॉजी है, आपके पास ऐसे ऑपरेशंस के लोग हैं सबसे डिफरेंट चीज़ बनाते हैं, एंटरप्रेन्योरियल थिंकिंग के लोग। फोकस strategy में है कि आ, आपके जो एम्प्लॉई हैं वो कैसे हैं, क्या वो एंटरप्रेन्योरियल थिंकिंग के हैं, क्या वो एक सेगमेंट को फोकस करने की सलाहियत रखते हैं। ऐसा है कि वो आइडेंटिफाई करते हैं कि ये भी एक नीड वांट एंड डिमांड है, इसको मैंने आइडेंटिफाई करना है। हर दफ़ा न्यू चीज़ सोचते हैं। जैसे फ्राइज़ की एग्जांपल आपको तो सबको फ्राइज़ पसंद है, लेकिन जिसने आइडिया सोचा कि लोडेड फ्राइज़ होने चाहिए क्योंकि सबको उस फ्राइज़ के साथ केचप पसंद है, तो उन्होंने लोडेड फ्राइज़ बना दिए, तो वो फोकस strategy फोकस करते हैं। फिर आप उस इस इसी को देखते हैं आप गोल सेटिंग करते हैं कि मैंने आ, क्या गोल सेट करने है, क्या चीज़ बनानी है, किस एरिया में जाना है, आप क्या क्या चीज़ें होंगी। S B U stand for strategic business unit, मतलब चीज़ें कौन कौन सी होंगी। फिर आपने उसको इम्प्लीमेंट करना है। implementation में आप देखते हैं आपकी लोकेशन क्या होगी, किस मुल्क में आपने जाना है और जिस मुल्क में आपने लॉन्च करनी है उसमें या तो आपने फुली अपने नाम ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट करनी है, ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट करनी है, आपने किसी कंपनी का स्ट्रैटेजिक अलायंस करना है, जॉइंट वेंचर करना है। ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं जी, स्ट्रैटेजिक अलायंस और जॉइंट वेंचर में डिफरेंस क्या है।
फिर आप Control And Evaluation करते हैं, आप ये देखते हैं कि आपने जो सब प्लानिंग की थी उसकी implementation ठीक हुई यानी आपको प्रॉफिट जनरेट हुआ, जितनी आपने पैसे लगाए हैं रिटर्न इन्वेस्टमेंट उसमें कितनी है, मार्केट शेयर आपने कितना कैप्चर किया, बीसीजी मैट्रिक्स क्या था आपका, मार्केट में आपकी रेपुटेशन कैसी है, कस्टमर का फीडबैक कैसा है, आपके मैनेजमेंट की परफॉर्मेंस कैसी है, क्या वो भी खुश हैं या नहीं, आप जिस मुल्क में जा रहे हैं उस मुल्क से आपके रिलेशनशिप बेहतर हुए हैं या और डैमेज हो गए हैं। So this is the end of the chapter, यही है जी। इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होती है। टिल देन अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।